अगर आपका ब्लड प्रेशर हाई है जो कि बहुत कॉमन है इस वेरी कॉमन इवन कॉमनर थैं कॉमन सेंश बहुत सारे लोगों को होता है क्यों होता है इसको समझना आपके लिए अनिवार रहे है अथी आवश्चक है और उसके लिए थोड़ा सा समझना पड़ेगा कि blood pressure क्या है फिर बात करेंगे इसके symptom क्या है उसके sign क्या है उसके आगे के complication क्या है everything will be explained in the video in the shot today although we have a lot of videos on high blood pressure in the past but then this will encompass everything in short so आपके खून की नलियों में खून की जो नलियां होती है उस नलियों के अंदर जो internal walls है उस walls में जो force लगता है पानी का जो force लगता है वो force को कहते हैं blood का pressure on the walls so force against the artery अगर वो जादा है तो वो high है लो है तो लो है क्योंकि एक अच्छा pressure चाहिए वरना वो जो नसे हैं वो बंद हो सकती है और blood आगे flow नहीं होगा जब तक pressure नहीं होगा flow कैसे होगा blood pressure determine किया जाता है तीन चार चीजों से number एक के हाट से हर एक beat में कितना blood निकल रहा है औवियसली प्रेशर वह ही बनाएगा जितना blood heart pump कर रहा है धाचक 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 उतना pressure बनाएगा and the amount of resistance जो आगे खून की नसों में है resistance का मतलब क्या है अगर आगे खून की नसें खुली हुई है तो resistance कम है तो blood pressure ठोड़ा कम होगा अगर वह छोटी सी है मानलों यह इतनी बड़ी से का इतनी सी हो जाए तो resistance जादा हो जाएगा आप पानी को जाने मुश्किल होगी तो आपके पीछे छोड़ा भोग देता है पता ही नहीं चलता है अंदर यंदिर आपको मार देता है शरीर के काफी स्टों को डैमेज कर देता है विदाउट शिम्टम्स यह आपके खून की नसे हैं आपके हाट आपके किड्नी आपकी आखें आपके इस सारे और गन्स को डैमेज करने लगता है और जब एक लेवल पर और और गन्स पहुंच जाता है तब शुरू होते हैं शिम्टम्स yeah so yaad रखिए हाई ब्लेट प्रेशर इससाल इस अं कंट्रोलेबल उनकों चॉंक ब्लेट प्रेशर पूरे दिन है अगर मान लो थोड़ी देर के लिए आपका ब्लेट प्लेशर हाई चला गया मान लो 20 मिनिट के लिए 25 मिनिट के लिए so that is not called high blood pressure because 25 मिनिट आप दोड़ोगे तो भी आपका blood pressure 200 जा सकता है 180 जा सकता है 150 जा सकता है that does not mean you are suffering from high blood pressure that just means that okay you are exercising okay because of some stress because of something or the other आपका high blood pressure जो है वो blood pressure जो है किसी में 2 मिनिट में आ जागा किसी में 10 सेकंड में आ जागा किसी में दो घंटे भी लग सकते हैं old age में यह शमता adjust करने की धीरे धीरे slow होती जाती है so अगर किसी का blood pressure कम ही नहीं हो रहा तो उसे कहते हैं high blood pressure hypertension और अगर blood pressure एक ज़्यादा high है that is uncontrolled controlled ही नहीं है मतलब दवाई के बावजुद भी कम नहीं होदा रेस्ट के बावजूद भी कम नहीं हो रहा तो दवाई के बावजूद भी कम नहीं हो रहा उसको कहते हैं Uncontrolled High Blood Pressure या तो आप दवाई ले नहीं रहे या तो आपको दवाई दवाई सूट नहीं कर रही दवाई कम है या बेकार है दवाई whatever you are taking so blood pressure अगर आपका कम नहीं हुआ Uncontrolled है लगातार high है that is equivalent to आप लगातार दौड रहे हैं आप एक घंटा दौड सकते दो घंटा दौड सकते हार्ट अटैक स्ट्रोक बेरियस अदर बिमारी यह खून की नसे हैं यह अंदर यह अंदर क्रैक होने लग जाएंगी इतना प्रेशर हम नहीं जेल सकते हमें मौफी दे दो तो फिर गल्ति किसकी है आपने चेकी नहीं किया चेकी नहीं किया तो पता कैसे चलेगा इसको समय लगता है इसले अपना ब्लड प्रेशर चेक करते रहना चाहिए अल्मोस सब को होगा सब को होगा इवेंचुली आज नहीं तो कल नहीं तो पर सो राइट यह है कि इसको डिटेक्ट आसानी से कर सकते हैं अगर आपने डिटेक्ट कर लिया तो यह कें वर्क टूर रिडियूस दब्लड प्रेशर नाच्रली भी इसके तरीके हैं डैश डायट है हमारा वीडियो भी है डैश डायट डायटरी अप्रोच तो स्टॉप ही पर यह ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहना चाहिए बस यह इंपोर्टन नहीं रहेगा normal तो क्या होगा धीरी-धीरे ओरगन डामेज को सिम्टम होंगे सिम्टम तो तक रुकने की जरुरत नहीं यहते गलती है आपकी टायर में हवा कम हो तो फटने तक इंतजार नहीं किया जाता है वै дан देखना खुदी करना पड़ता है blood pressure खुदी चेक करना पड़ता है इसको फटने कां इंतजार मत करो नहीं बहुत जादा लो रहने का और सिम्टम्स आने का तो इंतधार करना मत लेकिन अगर तो क्यों आएंगे मान लो खून की नसों में प्रेशर ज्यादा है आप के दिमाग के तो सम पीपल आगे चलके जब वहां डैमेज होने लगे खून की नसों में तो उनको हैडेक हो सकता है अगर किसी को नाक से खून भैसकता है वहाँ इतना प्रेशर जाता है कि ब्लीडिंग हो रही मानलो शांस फूलने लग रहे यह सारे या मानलो हार्ट में डैम करें या कुछ ना कुछ तो करें अब हाई ब्लट प्रेशर होता कितना है याद रखिए नॉर्मली हाइपर टेंशन को स्टेजिस में डिवाइड किया गया है अगर आपका ब्लट प्रेशर 120 बटा असी यानिवन ट्वेंटी वाइटी है 120 सिस्टॉलिक 80 डिस्टॉलिक अग अगर नीचे वाला ब्लेट प्रेशर ज़्यादा लोग हो गया तो फून रुख जाएगा लो ब्लेट प्रेशर होगा ज्यादा फोस से जाएगा जाएगा कीड़नी पर लगेगा थे आप इतना खतरनाक वाला आपके उपर जहर वाटर्फॉल गिररा है कि आप भी बह गएगा बहुत जादा फोर्स भी अच्छा नहीं होता सेम वे हाई ब्लड प्रेशर अगर आपके किड्नी पे लगेगा दिमाग पे लगेगा आखों पे लगेगा तो इट विल कॉस डैमेज ओना लॉंग टर्म एक दिन में डैमेज नहीं होता राइट और मानलो कोई कोई एनुरिजम है दिमाग में कोई चोटा मोटा क्रैक आया हुआ है लेकिन अपने आप लंबे समय तक प्रॉब्लम रहने से you can have a risk factor so 120 by 80 is normal blood pressure 130 by 90 अगर आपका रहने लग गया 130 by 85 जिसको कहते है 130 by 85 is stage 1 hypertension और उसके उपर 140 by 90 के उपर है तो stage 2 आप इसका मान लीजिए और उसके उपर रहेगा stage 3 और फिर hypertensive urgency, hypertensive emergency यह सारे terminologies हैं जो हमने पहले समझाए हुए है इतना tension में जाने की जरूत नहीं है, medical field का काम है आपको इतना समझना है कि आपका blood pressure 130 by 90 के नीचे होना चाहिए 130 by 90 के नीचे होना चाहिए resting blood pressure that does not mean मैं दोड के आया तो मेरा blood pressure low होना चाहिए, नई resting मतलब आपने 5-10 मिनिट rest कर लिया उसके बाद भी अगर आपका blood pressure high है तो आपको concern होना है तब आपको सोचना है यह क्यों तो डॉक्टर से बात करें और यही blood pressure को 10-10-20 मिनिट में चेक करें कि यह कम आ भी रहा है कि नहीं कि आप लगातार लगातार कम हवा में गाड़ी चलाए जा रहे हो इसे फिर आपको check-up कराना पड़ेगा So that is the basic thing about high blood pressure High blood pressure एक उमर के बाद बढ़ने लगता ही लगता है क्योंकि हमारे खून की नसों की elasticity कम हो जाती है एक उमर के बाद उसकी जो compliance है वो कम हो जाती है तो एक उमर के बाद hypertension होना सुभाविक है इसलिए एक उमर के बाद में आपको diet और वो सारी चीजों में सहुलियत रखनी पड़ती है आज जनवानी जवानी में exercise किया नहीं किया बुड़ाप में करनी पड़ेगी योगा किया नहीं किया करना पड़ेगा करना चाहिए नहीं करोगा तो बिमार होगे नहीं आपको प्राइमरी है और बिमारी नहीं है खुद ही आपका नाइटिंफाइड रीजन प्रोबलम के वजह से या उमर के नुसार है ब्लट प्रेशर आ रहा है यह जो सालों में लगता है स्केंडरी हैइपरटेंशिन इस भिकाउस सम्टिजी आपको सही से नीन नहीं आरी है ब्लट प्रेशर इनके वजह से प्रश्र कोई मानलो कंजेनाइटल डिफेक्ट है आपके खून की नसों में हाइब्लट प्रेशर नसी सुक्डि हुई है मानलो ऐठिक आर्च दबा हुआ है ब्लट प्रेशर बढ़ा देगा जस्त लाइक पाइप को दबाऊ तो प्रेशर बढ़ जाता है वैसा अड्रीनल ग् मेडिकेशन से बत कंट्रोल्स फिल कोल्ड की मेडिसन डी कंजेस्टन्स ओवर दे काउंटर पेन रिलीवर्स यह सारी दवाईयां ब्लड प्रशे बढ़ा सकती है इल्लीगल मेडिसन कोकेन एमफिटामिन ड्रग दवाईयां सिगरेट बीडी तबाकू दारू यह भी ब्लड प प्रकार के रेसे अफ्रीकन हेरिटेज वाले लोगों को ब्लड प्रशर जादा दिखा गया है फैमिली हिस्ट्री ऑफ ब्लड प्रशर है तो बीपी जादा होगा ओवरवेट हो बेस हो इनक्टिव हो चिगरेट पीते हो नमक जादा खाते हो मतलब बाहर का पैकेज़ रिस्क बढ़ा देती है अगर आपने ब्लड प्रशर ठीक नहीं करा तो मैं बता चुका हूँ कैसे आपकी ऐसी तैसी होगी आपको हाट अटैक हो सकता है स्ट्रोक हो सकता है हाट फेलियर हो सकता है ब्रेन में जो खून की नसों में एनुरिजम जैसी फुपुलायाट ब्लड प्रेशर यह बहूत सब्सक्रण शालें इसे diary नहीं नहीं बोला गया इसी लिए में रग्यूलर रिगूलर रिगूलर अपना ब्लेप्रेशर चेक कर आई अपना खुद का घर पे वह वाली जो मशीन है डिजिटल मशीन से भी करो अंदाजन बताएगी कुछ तो बताएगी राइट आपका ब्लड प्रेशर एवरेज दस उपर दस नीचे भी चलेगा लेकिन कुछ तो पता चलेगा अगर आप उसे ठीक करना चाहते हैं ब्लड प्रेशर की दमाईयों के बारे में एसेटरा एसेटरा कभी और बात करें